Hello doston, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Moral Vishva में। दोस्तों आज हम एक OCD के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत ही विचित्र टाइप की OCD है। बहुत ही अलग-अलग तरह के थॉट इस OCD के अंदर आने लगते हैं। इंसान का मन अलग-अलग तरह के अंधविश्वास बनाने लगता है, मन अलग-अलग तरह से रिचुअल्स क्रिएट करने लगता है खुद ही। मतलब वो रिचुअल कहीं बना नहीं है, कहीं हमने सुना नहीं है, लेकिन मन अपने आप ही नए-नए तरीके के रिचुअल्स क्रिएट करने लगता है। जैसे कि मान लीजिए किसी ने इस गिलास को वहां रखा तो उसको लगेगा यहाँ रखा तो कुछ बुरा हो जाएगा, तो उठाकर वो दूसरी जगह रखेगा। अगर उसे बैठना है तो उसे लगेगा इस चेयर पे बैठेंगे तो सबसे अच्छा होगा, सब शुभ होगा। अगर उस चेयर पे बैठ जाएंगे तो कुछ बुरा हो जाएगा। या मान लीजिए गमला है तो रखने जाएगा तो उसके मन में आएगा इधर रखेंगे सब शुभ होगा, अच्छा होगा, इसको इधर रख दिया तो कुछ बुरा हो जाएगा। तो इस तरह के विचित्र थॉट इस OCD में आने लगते हैं। दोस्तों इसे हम superstitious ocd कहते हैं। मतलब मन नए नए अंधविश्वास खुद से ही क्रिएट करने लगता है। दोस्तों ये चीजें अलग-अलग तरह से होती है, कुछ थिंकिंग के लेवल पर होती है, मतलब दिमाग में कुछ ऐसे विचार होते हैं जिनमें हमें लगता है कुछ विचार ऐसे सोच लेंगे, ये पूरा विचार सोच लेंगे तो मेरे साथ अच्छा होगा, शुभ होगा, ये विचार अधूरा छोड़ा तो कुछ बुरा हो जाएगा। मन को सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता जब तक हम किसी विचार को पूरी तरीके से सोच नहीं लेते या किसी शब्द या किसी डायलॉग को मन में पूरा बोल नहीं लेते। तो दोस्तों इसमें मन अलग-अलग तरह के बहुत ही विचित्र तरह के अंधविश्वास खुद से ही बनाने लगता है। कुछ लोगों के साथ तो ऐसा होता है कि उन्हें लगता है कि मैं उस जगह जाऊंगा, मतलब थोड़ी सी दूरी पर जाकर वापस आ जाते हैं। उन्हें लगता है कि अगर मैं वहां नहीं गया तो कुछ गलत हो जाएगा मेरे साथ, तो वो कुछ दूरी पर जाकर फिर वहां से वापस आएंगे या फिर जाएंगे किसी चीज को उठाकर रखकर फिर वापस आएंगे। तो उसमें इस तरीके के थॉट्स आने लगते हैं। अच्छा, व्यक्ति ऐसा करता क्यों है? क्योंकि उसके मन में एक डर बना होता है। डर कैसा? कि अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो मेरे साथ या मेरे किसी अपने के साथ कुछ गलत हो जाएगा, कुछ बुरा हो जाएगा, और अगर ऐसा कर दिया तो सब शुभ होगा, अच्छा होगा। तो इस तरह के अजीबोगरीब विचार इंसान के माइंड में आने लगते हैं। तो दोस्तों अब हम जानते हैं कि इसका इलाज क्या है। दोस्तों इसका इलाज बड़ा ही सिंपल है। सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि ये जो ब्रह्मांड है, ये पूरा यूनिवर्स है, वो काम कैसे करता है। मतलब ये जो दुनिया है उसमें हम जो कुछ भी देखते हैं, जो कुछ भी घटित हो रहा है, वास्तव में ये ईश्वर की मर्जी से हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, सुनने में आपको अजीब लग सकता है कि आ, संसार की प्रत्येक चीज क्या ईश्वर की मर्जी से होती है? तो इसका जवाब है हाँ, सब कुछ ईश्वर की मर्जी से होता है। इस दुनिया में जो कुछ भी घटित होता है वो सब पहले से ही डिसाइडेड है। जी हाँ दोस्तों, जिसे हम काफी सारे धर्म ग्रंथों में भी इस तरीके से देखते हैं, इंसान का प्रारब्ध, जो चीजें हैं वो पहले से लिखी हुई हैं, डिसाइड है। मतलब अगर हम जा रहे हैं, चलते चलते हमें ठोकर लग गई, हम गिर गए, चोट लग गया, तो ये पहले से ही लिखा था, डिसाइडेड था कि ये ऐसे ही होना है, और जो जैसे लिखा है वो वैसे ही होता है, ना उससे एक इंच ऊपर ना एक इंच नीचे। हमारे साथ चाहे जितनी बड़ी बड़ी घटनाएं हो जाएं या चाहे जितनी बड़ी बड़ी अच्छी चीजें हो जाएं, वो सब चीज़ें पहले से ही लिखी होती हैं, पहले से ही प्री डिसाइडेड होता है। अब दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत सारी प्लानिंग्स करते हैं, फ्यूचर प्लानिंग्स करते हैं कि हम इस स्ट्रीम में पढ़ाई करेंगे, हम ये बनेंगे, वो बनेंगे, लेकिन समय आते आते जब हम उस सिचुएशन पे पहुंचते हैं तो हम अचानक से कोई अलग स्ट्रीम चुन लेते हैं, किसी दूसरी रास्ते पे मुड़ जाते हैं। तो दोस्तों आ, हमने सोचा कुछ और, पर कोई ज़रूरी नहीं है कि हमने जो सोचा, जो प्लानिंग की वो हो ही पाए। हम सोचते तो बहुत कुछ हैं, पर होता वही है जो ईश्वर की मर्जी होती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वाल्मीकि जी ने रामायण की रचना की थी, संस्कृत वाली रामायण, उसकी रचना वाल्मीकि ने की थी। तो वाल्मीकि जी ने राम जी के जन्म के काफी पहले ही इसकी पूरी रचना कर दी थी और जब राम जी का जन्म हुआ तो सारी चीजें, सारी घटनाएं वैसे ही घटित हुई। तो जब ईश्वर के जो अवतार हैं वो पूरी तरीके से प्री डिसाइडेड होते हैं, सब कुछ निश्चित होता है, तो एक आम व्यक्ति, एक इंसान का जीवन क्यों नहीं पूरा डिसाइडेड हो सकता है? दोस्तों कहते हैं बिना ईश्वर की इच्छा के एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है। तो जब एक पत्ता नहीं हिल सकता है तो कोई व्यक्ति कर्म कैसे कर सकता है? तो जी हाँ दोस्तों, ये चीज सत्य है, सत्य है, सत्य है कि इस संसार में जो कुछ भी होता है सब कुछ ईश्वर की मर्जी से होता है और सब कुछ पहले से ही प्री डिसाइडेड है। अब दोस्तों इंसान के मन में जो superstitious thought आते हैं कि इस चीज को यहाँ रख दिया तो कुछ बुरा हो जाएगा, इस चीज को वहां रख देंगे तो कुछ अच्छा हो जाएगा, वास्तव में इसको रखने ना रखने से कुछ भी नहीं होगा। मतलब हमारे साथ जो होना है वो तो होकर ही रहेगा, उसे कोई नहीं टाल सकता। मतलब कोई चीज उठाने या रखने से इस ब्रह्मांड में कोई बदलाव नहीं होने वाला। ये अनंत ब्रह्मांड में कोई भी चेंज हो ही नहीं सकता। हमारी सोच से या फिर हमारे छोटे मोटे रिचुअल या कर्म से इस अनंत ब्रह्मांड में कोई भी चेंज नहीं किया जा सकता। इस संसार में जो कुछ भी होता है सब उस सुपर पावर के द्वारा होता है, यानी कि गॉड के द्वारा होता है, ईश्वर के द्वारा होता है। तो क्या हम ईश्वर के लेख में बदलाव कर देंगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हम बिल्कुल भी बदलाव नहीं कर सकते, चाहे हम किसी रिचुअल को करें या ना करें, हम कहीं बैठें या ना बैठें, इससे इस संसार में जो कुछ भी लिखा है, जब जो घटित होने वाला है उसको कोई भी नहीं बदल सकता है। अब दोस्तों जान लेते हैं कि हमें करना क्या है। दोस्तों जब भी आपका मन ऐसा करे कि यहाँ बैठेंगे तो कुछ बुरा हो जाएगा, यहाँ बैठ जाएंगे तो कुछ अच्छा हो जाएगा, तो आपको वैसे ही जगह बैठना है जहां लगता है कि यहाँ कुछ बुरा हो जाएगा। मतलब अगर OCD कह रहा है कि इस गुलदस्ते को यहाँ ना रखो, वहां रख दो थोड़ा बढ़ाकर, वरना कुछ गलत हो जाएगा, तो अब हमें उस गुलदस्ते को वहीं रखना है जहां पर हमें लग रहा है कुछ बुरा हो जाएगा। मतलब हमें हर वो काम करना है जो OCD मना कर रहा है। OCD जो करने को कह रहा है वो बिल्कुल नहीं करना, और जिस काम के लिए मना कर रहा है वो काम बिल्कुल करना ही करना है। दोस्तों वैसे हम भले ही कोई काम ना करते हैं, लेकिन क्योंकि OCD मना कर रहा है तो अब तो हम पक्का करेंगे, अब तो हम जरूर वो काम करेंगे। आप OCD के गुलाम नहीं हैं। OCD जो कुछ कहता है हमें उसके अपोजिट में काम करना है। अगर OCD किसी चीज के लिए मना कर रहा है तो आपको वो काम जरूर करना है, उसी समय करना है। दोस्तों जब हम ऐसा करने लगते हैं तो हम OCD को अपोज करने लगते हैं, OCD की थॉट्स को अपोज करने लगते हैं। तब फिर क्या होता है कि ये जो विचार है वो ऑटोमेटिकली कम होने लगते हैं, रिड्यूस होने लगते हैं।
ये एक तरीके से एक्सपोजर होता है, हमने एक्सपोज कर दिया इन विचारों को, तो जो विचार है ऑटोमेटिकली धीरे धीरे करके कम होने लगते हैं और फिर एकदम से गायब हो जाते हैं। लेकिन ये तब गायब होंगे जब आप OCD के अपोजिट काम करेंगे। OCD अगर कुछ करने को कह रहा है तो वो नहीं करना है, और क्या करना है जो OCD मना कर रहा है। अगर किसी काम के लिए OCD मना कर रहा है तब तो हम बिल्कुल वो काम करेंगे। तो दोस्तों जब हम ऐसा करने लगते हैं तो ये OCD की प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली ही ठीक हो जाती है और ऐसे विचार आना ही बंद हो जाते हैं। तो दोस्तों I hope आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। और अगर आपको कोई सवाल है, कोई डाउट है या कुछ पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल हमारे कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम आपके सभी सवालों के जवाब देते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Whataap group की लिंक मिल जाएगी। अगर कुछ ऐसी बात है जो आप नहीं कह सकते तो उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे Whataap group में जुड़ सकते हैं, जहां पर आप हमसे पर्सनली सवाल भी पूछ सकते हैं। तो दोस्तों स्वस्थ रहे, मस्त रहे, टेंशन तनाव एंजाइटी को कहें गेट लॉस्ट। नमस्कार, जय हिंद।